नमस्कार साथियो, न्यूस क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं सरकार ने संसद में लिखित जवाब दिया कि पिछले आठ साल में तकरीबन 22 करोड अरजियां आई नौकरी के लिए केंदर सरकार की और उसमें से तकरीबन 7 लाथ लोगों को नौकरियां मिली अगर परतीसत के हिसाब से देखें तो केवल 0.333 फीजदी ये बिरोजगारी का विकराल स्वरूप है भारत देश में इस पूरे परिद्रिश्य पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ हैं अर्थसास्थ के जाने माने प्रोफेसर संतोस महरोतरा तो सर आपसे पहला सवाल ये होगा कि ये पिछले आठ साल किस तरह की आर्थिक नीतिया रही हैं कि केंद्र सरकार के लिए इतनी ज़्यादा अर्जिया दे गए और लेकिन नौकरिया मिली बहुत मामूली एक फिश्दी से भी कम इसको आप इस तरीके से देखिए कि 2004-14 के बीच में बलकि 3-4-14 के बीच में हमारे देश की विकासदर GDP ग्रोफ रेट आठ प्रतिशत थी औस तन जो हमारे देश के इतिहास में अप्रत्याशित थी आठ प्रतिशत वो 15 तक चली मगर जब से नोडबंदी हुई सोला में उसके बाद ये विकासदर में कमी आनी शुरू हो गई और कोविट से पहले 19 के अंत में 20 की शुरूआत तक ये विकासदर घठती घठती आठ से घठती घठती चार प्रतिशत पे पहुँच चुकी थी इसका असर ये सरकार के आमदनी पे ये हुआ कि सरकार स्वैम उसकी आमदनी कम होती गई टैक्स रेवन्यूस कम होते गए तो सरकार जो थी वो कंगाली के कगार पे आके खड़ी हो गई थी इसी दौरान उन युवाओं की संख्या बढ़ रही थी जो पढ़ लिख गए थे जो बड़ी तेजी से खास्तोर से 2000 के बाद से और 2015 तक 2016 तक खास्तोर से बड़ी तेजी से पढ़ लिख गए थे और शुक्षा के हर स्तर पे वो जो भरतियों की रेट होती है इन्रॉल्में जिसका मतलब यह हुआ कि जब वो 15-16 साल के हुए पढ़ाई लिखाई उनकी उनको लगा के खतम हो गई या जो इन्वर्स्टी में आ गए वो उनकी पढ़ाई लिखाई खतम हो गई तो जाहरे वो नौकरी ढूणेंगे तो ऐसे लोगों की ऐसे युवाओं की संख्या बड हमारे युवाओं की संख्या जो पढ़े लेके जा रहे थे और जो गैर क्रिशी छेत्र में काम धूनने वाले थे उनमें बढ़ोतरी होने लगी तो देखें जब विकासदर घटती है तो रोजगार कम होता है यह एक संपूर्ण परिपेक्ष है हमारे बेरोजगारी के संद दो में और यही स्थिती है कि जब रोजगार कम हो रहा था तो लोग फड़ा करके सरकारी नौकरी की तलाश में और निकल रही होती है और काम बढ़ रहा होता गेर क्रिशी चेत्र में तो जो लड़के-लड़कियां पढ़े लिखे जा रहे हैं वो नीजी चेत्र में ही उनको काम मिलता रहता है तो वह तरही तरही वाली स्थिती नहीं थी कम से कम 15 तक, मगर सरकार की नीतियां एतनी गलत थी पिछले पांच-छे साल से खासतोर से कि रोजगार की दर में भेंकर कमी आई किस प्रकार से मैं आँकड़े कुछ गिना देता हूं कि 2004 और 13 के बीच में गैर कृशी छेत्र में 75 लाख नए नया रोजगार पैदा हो रहा था तो जैसे जैसे युवाओ की संख्या बढ़ रही थी जो पढ़ रहे थे उनको नौकली भी मिल रही थी 75 लाख सालाना अब जब विकासदर गिरी इस सरकार के आने के पश्चात तो आप पाते यह हैं कि यह संख्या गिर गई तो 29 लाख हो गई सालाना और यह चली 19 तक 2019 तक और कोविड में तो और भी महामारी की वज़े से और कोविड के दौरान सरकार की घलत लीतियों की वज़े से घलत राश्ट्री स्थर पे नौक टाउन कर देना है बिल्कुल चार घंटे की नोटिस पे उन सब वज़ों से जो बेरोज़गारी बढ़ी उसका खम्याजा आम आदमी और खास और से यह ज तो इस वज़े से और सरकारी नौक्री की तलब बढ़ी लाजमी है तो बाइस करोड़ लोग अगर एक साथ लाख नौक्रियों का वेदन भरते हैं तो मुझे तो कोई ताद्व होता नहीं है यह तो रोज मर्रा की इस तरीके के भैबीत करने वाले का आंकड़े आदमें भारत की पूरी आबादे लेकर के और उसमें विरोजगारी को तोड़ दें तो आपको क्या दिखता है कि भारत का जो रोजगार दर है वह कितना कम है और जो इसी के बराबर दो जूसरे मुल्क है उनके हिसाब से इसकी कैसी इस्थित अगर अंतराष्ट्री ओसत से हम अपन 15 और 64 के उमर के बीच में जो अवधी होती है जब लोग काम कर सकते हैं काम करते हैं चाहे वो किसी भी छेत्र में कर रहे हों तो उस दौरान जो वर्किंग एज में जो लोग होते हैं उनके उनका उस जनसंख्या का कौन सा आनुपात रोजगार में है इकनॉमिक एक्टिविटी में है जिसमें आमदनी होती है तो वो है साथ प्रतिशत हमारे देश में वो 40-43 प्रतिशत से जादा कभी बड़ी नहीं और इसका एक बहुत बड़ा कारण यह है कि हमारे देश की महलाओं की का जो एंप्लॉयमेंट रेट है या कि साउदी अरेविया के बराबर है पश्चे मेशिया की जो देश है उनके बराबर है तो उससे जादा बत्तर तो और किसी दुनिया में देश में है नहीं हम वहां पहुंचे हुए है इस समय तो यह बहुत ही दुखदाई स्थिती है और ऐसी स्थिती में जब इतने कम ज्सथिती हो तब आप समझेए कि यह बिलकुल तरही तरही की वाली स्थित्टी है और ऐसी स्थिती में जब जाहर रोजगार जब रोजगार इतना कम पैदा हो रहा है और यवाओं की संख्या बढ़ती चली जा रहा है तो रोजगार दर निश्चित रूप से कम होगा और रोजगार दर कम होता रहा है जिसका एक असर ये भी रहा है कि गरीबी बढ़िए अब थोड़ा सा एक कदम आफी को बात के आगे बढ़ाते हुए हम कहें तो जो आप ये कह रहे हैं कि 40-45 पिसदी 40 के आस पास जो भारत में रोजगार दर रहता है इसमें से कितने लोगों की आमदनी तकरीबन महीने की 20 हजार रुपए से कम होती होगी भारत सरकार का आगड़ा तो कहता है कि केवल 10 प्रतीसत लोग 25 हजार रुपए से ज्यादा कमाते हैं तो थोड़ा पैसे की हिसाब से देखे तो क्या इस्थिती बनती है यह आखड़ा सही है कि इतना बड़ा अन रोजगार पे जीवन बसर करती है मतलब आप सोचिए इसका असर क्या होता है अगर यह रोजगार दर इतनी कम हो तो अगर इतनी बड़ी मात्रा में तो इसका असर क्या होता है कि लोग खान पान भर के लिए तो अपना पैसा पूरा कर पाते हैं मगर गैर खाद्य पदार्थों को का अगर वह भोग करना चाहते हैं उसकी मांग कैसे बढ़ेगी अगर पैसा बचता ही नहीं अगर उसकी ऐसी चीजों की दाम की मांग नहीं बढ़ेगी तो आप यह क्यो और तेजी आएगी क्योंकि manufactured goods का जो अनुपात हमारे देश में होना चाहिए वो तभी बढ़ेगा वो जब आमदनी बढ़ेगी और आमदनी तब बढ़ती है जो हमने पाया था दो हाजार तीन-चार और से में बढ़ रहा होता है मैं रिए ऐस ले कर रहा हूं कि उत्पाधक्ता प्रतिवयक्ति उत्पाधक्ता गैर कुं में कम होती है पहली मोटी बात ये तो इसलिए जितनी जादा मात्रा में लोग उद्योग में और मैनेफैक्टरिंग से जुरेंगे उसमें उत्पादक्ता जादा होने की वज़े से रोजगार दर भी बढ़ेगी हाला कि अगर सेवा छेत्र की बात करें तो जो आधुनिक सेवा छेत्र हैं उनमें रोजगार दर काफी अच्छी हो रही है और वहां पर उत्पादक्ता भी जादा है तो मैं उन उन सेवा छेत्रों के नाम गिना देता हूं जहां यह स्थिती है आप यह पाएंगे कि इंडस्ट्री फिनैंशल इंटिमीडियेशन मतलब यह एंडी एफसी वगरा एरलाइन मोटर कार का बेच को बेचना रिपैर करना इसका डिस्ट्रिबूशन उन यह इस तरीके के काम उसके अतरिक आईटी और आईटी एस सर्विसेज और इसके लावा नीजी छेत्र में खा से पहले रोजगार पैदा कर रहे थे तो यही छेत रहें एक सवाल और बनता है कि आपने कहा कि 40% के आसपास रोजगारदर है और निश्ची तरुप से बहुत बड़ी आबादी है जो गरीवी कहते हैं कि गरिमा पूर्ण जो जीवन है वो नहीं जीपाती होगी रोजगार कि आखड़े तो 2012 के बाद सरकार ने साधा किये नहीं हालां कि 2017-18 में एक कंसम्शन एक्सपेंडिचर सर्वे हुआ था और उसको सरकार ने जारी नहीं किया अपने कारणों से उसमें खाम्यान में काली है अब इसकी वज़े से हमारे पास कोई सरकारी आखड़े में मगर क्य क्योंकि यह संभव है कि और जर्यों से हम आम जनता का हर वर्ग के आम जनता का खपत कंसम्शन एक्सपेंडिचर्स कर सकते हैं तो वह आंकलन मैंने हमने किया उससे यह निकल के आया कि पिछले आठ साल में खास्तोर से कोविट से पहले ही क्योंकि रोज़गार दर कम हो रही थी इन वज़ों से लोग जरीबी रिखा के नीचे जा रहे थे कोविट के दौरान दिकासदर और कम हुई और बढ़ी ऐसी स्थिति में एक बज़ा जो थी जो लोगों की आंदनी कम हुई वो ये कि वो शहर में काम छोड़ करके वापस पलायन करके अपने अपने गाओं चले गए और ये 0 के आँकडों से निकल के आता ये मैंने आक लंकिया है उन इन अँखनों का की लगभग तीन करोड लोग वापस पलायन करके अपने अपने गाओं गए जिसकी वज़े से थर्टी मिलियन थर्टी टू मिलियन यानि की तीन सवा तीन करोड लोग क्रिशी छेत्र में वापस काम करने लग गए अब आप सोचिए जरूरत क्या है जरूरत यह है कि क्रिशी छेत्र से हम रोजगार कम करें जिसमेंसे लोग बाहर आएं गैर प्रशी चेत्र में उनको काम मिले क्रिशी में आमदनी कम होने का प्रतिविकति आमदनी कम होने का यह है कि वहां बहुत जादा लोग है कम है और क्रिशी छेत्र का योगदान हमारे सकल घरेली उत्पाद में केवल प्रत्म पंदरा प्रत्रिशत है जब कि मतलब लगवक 44 प्रतिशत हमारे देश के कामगर हमारा जो श्रंबल है 44 प्रतिशत क्रिशी छेत्र में आ चुका है जो कम हो करके 42 पहुंच गया था दो साल पहले मगर कोविट के दौरान क्योंकि पुना पलायन हुआ वापस गए लोग उसमें संख्या इतनी तेजी से बढ़ी है और 21 में फिर बढ़ी है तो अब आप सो लिए उसका असर क्या होग गया तो इसलिए तो इसलिए वहां तरहाई-तरहाई मची है रोजो अपरिशी छेत्र में जो फार्मड सूइसाइड्स है वो बढ़े हुए है इसलिए मांग उटती रहती है पुना-पुना के रिंड माफ करो तो यह सब समस्याएं गैर करृषी छेत्र में रोज़गार कम पैदा होने की वज़ों से ही है तो जो भी क्या कहते हैं वंचित समूं जाती जन जाती या मुस्लिम या महिलाएं अगर आप वहां पर जाकर देखें तो क्या विरुजगारी की क्या वहां पर इस्तिति क्या है हमारे देश का जो अनुसूच जन जाती ते लोग है ट्राइवल्स की बात करता हूं वह अधिकतर खेती में ही है अधिकतर वह अधिकतर ग्रामीड इलाकों में ही है अब ग्रामीड इलाकों में जैसे मैं बार बार दोहरा रहा हूं गैर क्रिशी छेत्र के रोजगार कम उत्पन होते हैं और यह दुखत बात है इस वज़े से उनकी उनमें करीबी का अनुपात जादा है हमेशा से रहा है दूसरी बात अनुसूचत जाति के अधिकतर लोग जो गाउं में रहते हैं वह भूमिहीन है अधिकतर वह भूमिहीन है क्योंकि वह भूमिहीन है और अगर उनको यह मौका नहीं मिलता कि वह क्रिशी छेत्र चोड़कर के शहर आकर के काम करें तो वह इस बात से और तरस्त होंगे कि पलाइन करके बहुत से लोग और वापस आ गये हैं तो रिज़गारदर कम हो गई ओपन मार्केट में गनीमत य जो डिमांड है वो कहीं जादा हो गई है खास्तवर से जब से कोविड आया है उससे कुछ राहत है मगर राहत एग चीज होती है ते मतलब आदमी इतना वरीवी में है और और ओपन मार्केट में काम है नहीं तो तो वो मजबूरी में मन्रेगा में काम करता है क्योंकि मन्रेगा की जो मजबूरी दर है वो ओपन मार्केट से तो कम हई है तो वो मजबूर होकर के वहां काम करता है जब काम करता है तो वो तो इसलिए करता ना कि मरता क्या ना करता खाना है उसको अपने परिवार को खिलाना ह तो अनसूचित जाती ऐसी स्थित में भूमिहीन होने की वज़े से और कृशी पर निर्भर हो गए हैं जो उनके दूरगामी परणाम इस प्रकार होंगे यह उमीद करें कि वह गरीबी रिखा से उपर उठते हैं जाहिरे उठते हैं तो कैसे उठेंगे अगर रोजगार गेर कुसी चेट में पैदा नहीं हो रहा हैं अब मैं मुस्लिम्स पर आता हूं तीके मुस्लिम्स के बारे में जो आप अंस्ट बताता है तो यह साफ दिख रह तो यह समझना जुरूई है क्योंकि अगर वो शिक्षा से थोड़े वंचित रहे हैं तो जाहिर है उनकी संगटे छेत्र में उनको काम कम मिलेगा ये और संगटे छेत्र में जाहिर है आयर जादा है एक बात मुसल्मान समझदाय के फेवर में ये जाती है उनके लिए अनकूल ये बात है कि उनकी उनका आणुपात उनकी जंसंख्या का आणुपात शहरी दीजादा है बनिस्वत ग्रामी डाऊंते ए यह बात डलित और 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 अदिवासीओं के लिए नहीं कह सकते मगर मुसल्मान समृधाओं के लिए यह बात कह सकते हैं तो उसका कुछ आयों मिलता यह तो यह तीन वरगों के बारे में मैं इतना ही कि अभी आपको बता सकती तो बहुत लंबी बात की जा सकती है विरोजगारी की दुनिया पर तो मैं आपसे अंतिम सवाल यह पूछूंगा कि आपको क्या लगता है कि सरकार को ऐसे कौन से कदम उठाने चाहिए जिसमें नरेंद्र मोदी कहते हैं कि दो करौर रोजग में है और प्रिशी छेत्र चोड़ना चाहता है चाहे वो वैयस को हों चाहे वो युवा हों दूसरा समुदाय वह है जो आज की तारीक में खूंड रूप से बेरोजगार है उसकी संख्या देखिए 2012 में करीब एक करोड थी 10 मिलियन और वो बढ़ करके 2019 में ही तीन करोड हो गई थी तिगुनी हो गई थी और वो संख्या और बढ़ी कोविट के दौरान को करीब पौने चार करोड हो गई तो यानि कि इन पौने चार करोड के लिए आपको रोजगार पैदा करना है तीसरा समुदाय वह है जो लड़किया हो चाहे वो लड़के हो और मैंने लड़कियों के बाद पहले भी कही कि बहुत ज़रूरी है कि लड़कियों के रोजगार पे तबज्जो देनी चाहिए सरकार को उनकी संख्या हर साल पचास से साथ लाग के अनुपात की संख्या से बढ़ रही है अब उनके ल रोजगार गैर खृषी छेत्र में अगर हमें पैदा करना है साल आना तो सिर्फ 75 लाग से काम नहीं चलेगा जैसे यूपीय की सरकार कर पा रही हमें बहुत कम करना होगा तो एक करोड नए रोजगार पैदा करने होगा कम से कम अब कैसे किया जाए पहली चीज तो सरकार को यह निश्चित करना होगा जो निवेश दर जब तक बढ़ती नहीं तो निया रोजगार का स्विजण नहीं होता है तो निवेश दर इस सरकार ने को मिली थी 31 प्रतिशद ऑफ जीडीपी मगर वो इस सरकार की गलतनीकियों की वज़े से गिरता चला जा रहा था कोविट से पहले 28 प्रतिशद हो गया था और अब 21-22 में 26 प्रतिशद है तो उसको बढ़ा करके बहुत कम उसको बढ़ाना है तो 31 प्रतिशद ले जाना है सरकारी नौक्रियों में बढ़ोतरी तीन-चार ढंग से हो सकती है ज्यादक यह तीन-चार छेत्रों में खास्तौर से बहुत जरूरी है होना कौन से छेत्र दो छेत्र ऐसे हैं जिन में देशका विकास होगा मानब विकास होगा अगर सरवजनिक में सरकार्ष बढ़ाए स्वास्त पे और स्वास्त और स्वांच पे खर्च बढ़ाना होगा बढ़ाएगी तो यह श्रम गहन च्छेत्र हैं श्रम गहन च्छेत्र होने की वज़े से इन में रोजगार भी पैदा होगा और हमारे देश की जन संख्या और जनता का विकास भी होगा मानव विकास होगा ये बहुत बहुत दुरुदी दूसरे दूसरे दू और चेत्र हैं सरकारी रोजगार बढ़ाने के वो हमारे देश का सुशासन में योगदान कर सकते हैं कौन से दो चेत्र हैं एक तो हमें मालूम है कि पुलीस की संख्या एक तो बहुत सारे रिक्त स्थान हैं यूपी मही मेरे पास आखड़े यह थे कुछ चार लाख पुलीस कर्मी हैं मगर जिसमें से एक लाख ग्या एक लाख से उपर रिक्त स्थान को भरियेगा तो जाहिर है हमारी पुलीस सुद्रिड होगी अब जाहिर है मतलब पुलीस के बारे में आदमी सोचता है तो पहली चीज़ आती है कि वो कितनी ब्रश्ट है मगर अब उस वो एक अलग चाकाविश है ठीक है मैं उस पर नहीं जा रहा हूं अगर इसमें कोई दो राए नहीं है कि हमें मालूम है कि बहुत सारी रिक्तियां हैं कि विकास में अगर हमें सुशासन लाना है तो वो उनकी ट्रेनिंग अच्छी करनी होगी और वगयरा उनके अपर अंकोश ऐसा होना चाहिए कि वो भरष्ट नहों मगर उनके रिक्तियां को भी वरना है दूसरा छेत्र जो सुशासन के कि नजरिये से बहुत ही जरूरी है वो है हमारी जुडिशरी जुडिशरी में अभी सीजे आई रमन्ना ने हम सब को याद दिलाया कि टोटल जो पेंडेंसी है वो एक करोड केसिस की है अब आप सूच लीजिए मतलब भयानक स्थिक्यां अब जाहिर हैं रिक्तियां हैं हर स तर पे तो इसमें क्या ताज़ुब है कि यह पेंडेंसी बढ़ती चली जाती है और सरकार को इसके तवज्ज़ देनी होगी तो एक फिर तो यह तो सरकारी नौक्यों का एक बात हो गई और एक और काम बहुत आवश्यक है मौजूदा हालत में खास्तोर से इसका इसका होगा कि जो इंफ्रस्ट्रक्चर जिस तरीके से मन्रेगा बिल्ट करता है तो हमारे शहरों शहरों की हालत बहुत बत्तर है अब कितना प्लूशन है जैसे अब प्लूशन की मतले एक उधारन आपको शहरों के दूनिया के जो 20 सबसे प्रदूशित शहर हैं उन में श्यसाइ प्रदूशन के ही छेत्र में नजाने कितना काम किया काम हो सकता है लो कास्ट हाउजिंग हो सकती है गरीबों के लिए स्लम्स का रिहाबिलेटेशन हो सकता है सडकों की जो हालत है मुझे आपको बतानी की जूरूत नहीं बरसात में किसे गड़े वगहरा वगहरा कितना ही काम हो सकता है और इसका एक फाइदा और होगा जो सरकार के बचत भी में योगदान देगा वो यह कि देखे सरकार को कोविट के बाद मन्रेगा पे खर्च बढ पढ़ा है और बढ़ाना मजबूरी मच पढ़ा है क्योंकि लोग वापस चले गए हैं बहुत सब्सक्राइब अगर आप अगर आप इनको वापस लाना चाहते हैं और मन्रेगा पे प्रेशर कम करना चाहते हैं तो यहां अगर शहरों में काम बढ़ेगा अर्बन हूं तो विरोजगारे की स्थित्राही त्राही है और बहुत-बहुत सुक्रिया हम से इस विश्याप बात करने के लिए और बहुत ही सरल तरीके से हर एक पहलू को बताने के लिए तो सुक्रिया सर आपका अगर आपको हमारे वीडियो ठीक लगते हैं तो आप न्यूज क्ल झाल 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 झाल